अगर आप पर भी है शनि की साढ़ेसाती तो भूल कर भी ना करें ये जोखिम भरे काम। शनिदेव न्यायाधीश की भांति इंसान के कर्मों का फैसला करते हैं। साढ़ेसाती के दौरान शनिदेव व्यक्ति को उसी प्रकार निखारता है जिस प्रकार एक कुम्हार मिट्टी को निखारते हुए उसे एक सुंदर बर्तन का रूप देता है। एक आम व्यक्ति शनि की साढ़ेसाती का नाम सुनते ही घबरा जाता है, क्योंकि सबके मन में यह धारणा घर कर गई है कि साढ़ेसाती का प्रभाव हमेशा अशुभ ही होता है। शनि का डर समाज में इस तरह से व्याप्त है कि अगर किसी का कोई भी नुकसान हुआ या व्यापार में घाटा लगा हो तो सारा दोष शनिदेव के ऊपर ही आता है। शनिदेव के बारे में लोगों की धारणा बहुत ही नकारात्मक है। यद्यपि शनि को ज्योतिष में अशुभ ग्रह माना गया है, लेकिन क्या अंतिम परिणाम सुखद होता है? यह मनुष्य को दुर्भाग्य तथा संकटों के चक्कर में डालकर अंत में उसे तपाकर शुद्ध, सात्विक तथा कर्मशील बना देता है। साढ़ेसाती चल रही हो और अशुभ शनि के कारण घोर कष्ट पीड़ा हो रही हो तो यह समझना चाहिए कि शनि चिकित्सक की भांति आपका इलाज पूर्व जन्म के अशुभ कर्मों का फल देकर उन्हें शांत कर रहे हैं। अगर समस्त शरीर में फैलने का भय होता है तो डॉक्टर समस्त शरीर को बचाने एवं मरीज की प्राण रक्षा के लिए उस अंग को काट देता है। क्या यह क्रूरता है? इसी प्रकार शनि भी अपनी इस तरह के इलाज करता है और व्यक्ति को कष्ट देकर मेहनती, ईमानदार और परिश्रम करने वाला बनाता है। शनि की साढ़ेसाती की शुभता या अशुभता इस बात पर निर्भर करती है कि जन्म कुंडली में शनि कैसी स्थिति में है। जिनकी कुंडली में शनि बलवान होकर शुभ स्थानों पर बैठा है, ऐसे व्यक्तियों की किस्मत का ताला साढ़ेसाती के दौरान ही खुलता है। ऐसे व्यक्ति की साढ़ेसाती के दौरान घर में मांगलिक कार्य संपन्न होते हैं, नया वाहन, मकान, जमीन, जायदाद प्राप्त होती है, व्यवसाय में उन्नति तथा जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में सफलता मिलती है। लेकिन अगर कुंडली में शनि निर्बल, नीच राशि में हो, शत्रु क्षेत्रीय हो और अशुभ स्थान पर बैठा हो तो साढ़ेसाती के दौरान शनि कुपित होकर सर्वनाश कर देते हैं। शनि को तुला राशि में उच्च का माना जाता है तथा मेष राशि में शनि नीच में कहलाते हैं। जिन व्यक्तियों की कुंडली में शनि नीच राशि का हो अथवा अकारक हो, उन्हें साढ़ेसाती के दौरान अपने कर्मों के सुधार कर उपाय अवश्य करते रहना चाहिए, अन्यथा ऐसे व्यक्तियों पर शनि की दृष्टि पड़ते ही विपत्तियों के पहाड़ टूट पड़ते हैं। कलह, कलेश, मानसिक तनाव, शारीरिक रोग, शत्रु पीड़ा से लेकर धन हानि तक उठानी पड़ती है। शनि की दशा लगने पर अथवा साढ़ेसाती, ढैया आदि चलने पर प्रत्येक व्यक्ति को अपना कार्य पूर्ण ईमानदारी एवं निष्ठा के साथ करना चाहिए, क्योंकि शनिदेव कभी भी ईमानदार व्यक्ति को दंडित नहीं करते हैं तथा शनि की साढ़े साती ढैया की अवधि समाप्त होने पर व्यक्तियों को उनके कर्म अनुसार पुरस्कृत भी करते हैं। जिन लोगों को वकालत आदि क्षेत्र में रुचि हो और उनकी जन्म पत्री में शनि बलवान हो तो ऐसी स्थिति में करियर निर्धारण करते समय वकालत आदि क्षेत्रों का चयन करना श्रेयस्कर रहता है। जन्म कुंडली में शनि बलवान होने पर व्यक्ति को न्यायाधीश पद नियुक्त करता है। क्या होती है शनि की साढ़ेसाती? यह व्यक्ति के जीवन में कैसे काम करती है? शनि की साढ़ेसाती जैसे ही इनके नाम से स्पष्ट होता है कि शनि का असर पूरे सात साल का होता है। शनि किसी एक राशि में करीब ढाई साल तक रहते हैं, फिर इसके बाद दूसरी राशि में गोचर करते हैं। इस तरह से एक व्यक्ति के पूर्ण जीवन काल में साढ़े साती का प्रभाव तीन बार आता है। अगर व्यक्ति का जीवन काल औसत भी रहे तो व्यक्ति को दो बार शनि की साढ़े साती के दौरान गुजरना ही पड़ता है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि कुल बारह राशियाँ होती है और शनि एक राशि में ढाई वर्षों तक रहने के बाद ही दूसरी राशि में जाते हैं। इस तरह से एक बार अगर किसी राशि पर साढ़े साती आती है तो दोबारा तीस वर्षों के बाद ही लगती है। किसी राशि पर साढ़े साती तीन चरणों से होकर गुजरती है, जिसमें पहला, दूसरा और तीसरा चरण होता है। साढ़े साती के पहले चरण को शुरुआती साढ़े साती कहा जाता है। दूसरे चरण की साढ़े साती को चरम काल वाली साढ़े साती कहते हैं और तीसरे चरण की साढ़े साती को उतरती हुई साढ़े साती कहते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार साढ़े साती का हर चरण ढाई साल का होता है। इस तरह से साढ़े साती के खत्म होने पर पूरे साढ़े सात साल तक समय लगता है। साढ़े साती का पहला चरण, साढ़े साती का पहला चरण बहुत ही कष्टकारी माना जाता है। जब शनिदेव राशि परिवर्तन करते समय किसी व्यक्ति के जन्म राशि से पहले वाली राशि में होता है, इसे साढ़े साती का पहला चरण कहते हैं। साढ़े साती का दूसरा चरण जब किसी व्यक्ति की राशि में शनिदेव आ जाते हैं तो इसे साढ़े साती का दूसरा चरण कहते हैं। साढ़े साती का तीसरा चरण जब शनिदेव किसी व्यक्ति की जन्म राशि से निकलकर अगली वाली राशि में पहुँच जाते हैं तो इन्हें साढ़े साती का आखिरी चरण कहते हैं। लक्षण और उपाय। कुछ विशेष प्रकार की घटनाएँ होती हैं जिनसे साढ़े साती चालू होने के संकेत मिलते हैं। इस दौरान असामान्य घटनाओं से आभास हो सकता है कि अवधि चालू है। कहते हैं कि शिव की उपासना करने वालों को इससे राहत मिलती है। अतः नियमित रूप से शिवलिंग की पूजा व आराधना करनी चाहिए। पीपल वृक्ष शिव का रूप माना जाता है। वैसे इसमें सभी देवताओं का निवास मानते हैं, अतः पीपल को अग्र देने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं।
अनुराधा नक्षत्र में अमावस हो तो शनिवार का योग हो, उस दिन तेल तिल सहित विधि पूर्वक पीपल वृक्ष की पूजा करने से मुक्ति मिलती है। शनिदेव की प्रसन्नता हेतु शनि स्त्रोत का नियमित पाठ करना चाहिए। इसके अलावा हनुमान जी को भी रुद्रावतार माना जाता है, अतः उनकी आराधना भी इसके निवारण हेतु फलदायी होती है। मान्यता अनुसार नाव के तले में लगी कील और काले घोड़े का नाल भी इसके सार्थक उपाय होते हैं। इनकी अंगूठी बनाकर धारण कर सकते हैं। शनि से संबंधित वस्तुएं जैसे लोहे के बने बर्तन, काला कपड़ा, सरसों का तेल, चमड़े के जूते, काला सुरमा, काले चने, काले तिल, उड़द की साबुत दाल आदि शनिवार के दिन दान करने से एवं काले वस्त्र एवं काली वस्तुओं का उपयोग करने से शनि की प्रसन्नता प्राप्त होती है। इसके अलावा अन्य उपाय भी बताए जाते हैं। शनि की दशा से बचने हेतु किसी योग्य पंडित से महामृत्युंजय मंत्र द्वारा शिव का अभिषेक कराए तो मुक्ति भी मिलना संभव होता है। शनि की साढ़ेसाती में अगर नियमों का पालन न किया जाए तो व्यक्ति को बहुत कष्ट उठाने पड़ते हैं। आइए जानते हैं कि शनि की साढ़ेसाती में व्यक्ति को किस तरह के जोखिम उठाने से बचना चाहिए। शनि की साढ़ेसाती में ना करें ये काम। अगर आप पर शनि की साढ़ेसाती चल रही हो तो किसी भी जोखिम भरे काम को करने से बचना चाहिए। इस दौरान आपको घर या ऑफिस में किसी भी तरह के तर्क वितर्क से बचना चाहिए। शनि की साढ़ेसाती में ड्राइविंग करते समय हमेशा सतर्क रहना चाहिए। इसके अलावा आपको रात्रि के समय अकेले यात्रा करने से भी बचना चाहिए। शनि की साढ़ेसाती के दौरान व्यक्ति के कानूनी विवाद में फंसने की संभावना ज़्यादा रहती है, इसीलिए इससे सतर्क रहना चाहिए। जिन लोगों पर शनि की साढ़ेसाती हो उन्हें शनिवार और मंगलवार के दिन ना तो शराब पीनी चाहिए और ना ही तामसिक भोजन करने चाहिए। शनिवार और मंगलवार के दिन काले रंग के कपड़े या चमड़े के सामान खरीदने से बचना चाहिए। किसी भी तरह के अवैध या गलत चीज़ों में भाग लेने से बचना चाहिए। अपना चरित्र ठीक रखें। शनि की साढ़ेसाती उतारने के उपाय। जिन लोगों पर शनि की साढ़ेसाती हो उन्हें किसी अपाहिज भिखारी को शनिवार के दिन अन्न का दान जरूर करना चाहिए। हर शनिवार को शनि के मूल मंत्र नीलांजन समाभस रवि पुत्रा यमाग्रजम छाया मार्तंडभूत त नमामि शनैश्चरम का जप जरूर करना चाहिए। इसके अलावा शनि के बीज मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रौ स शनिश्चराय नमः का जाप करने से भी लाभ मिलता है। शनि की साढ़ेसाती का दुष्प्रभाव कम करने के लिए शनिवार की शाम एक कटोरी में तिल या सरसों का तेल डालकर उसमें 11 साबुत उड़द की दाल डालें। उसमें पाँच मिनट देखने के बाद इस तिल तेल को शनि मंदिर या हनुमान मंदिर में जाकर चढ़ाएँ। हर दिन हनुमान चालीसा या शनि चालीसा का पाठ करने से भी लाभ मिलता है। किसी ज्योतिष की सलाह से नीलम की धारण करते कर सकते हैं दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही रोचक भरी जानकारी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।